हलो फ्रेंज वेलकम बैक टू माई चैनल तो दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं टीवी एक्ट्रस येशा रुगानी की लेफ इस्टैल के बारे में येशा रुगानी जो कि टेलिविजन की दुनिया की एक जाने मानी टीवी एक्ट्रस हैं और ये बहुत पॉपलर सोज में भी अपना रोल प्ले कर चुकी हैं और अभी ये इस्टापलस की न्यू सीरियल कभी कभी इतिफाक से मैं नजर आ रही हैं तो दोस्तों अगर आप भी येशा रुगानी के फैन है तो प्लीज वीडियो को लाश्ट तक जरूर देखिए तो चलिए वीडियो को स्टाट करते हैं इनका फुल नेम है येशा रुगानी और नीकनेम है येश्यू बाइप प्रोफेशन ये एक टीवी एक्ट्रस एंड फैसन स्टाइलिस्ट हैं तो चलिए अब बात कर लेते हैं इनकी परस्नल लाइफ के बारे में इनकी देटा बर्त है 24 मार्च 1992 और 2022 में ये 30 एर्स की हो जाएंगी इनका बर्थप्लेस एंड होमटाउन दोनों राजकोर्ट गुजरात में हैं जॉडियक सैन इनका टॉरस है रिलिजिन की बात करें तो ये हिंदु धर्म से बिलॉंग करती हैं तो चलिए अब बात कर लेते हैं इनके फिजिकल स्टेटस के बारे में इनकी हाइट है एप्रॉक्स 163 सैंटीमिटर यानिकी 5 फीट 4 इंचिस वेट है एप्रॉक्स 52 के जी बात करें फिजियर मिजर्मेंट्स की तो वो है 34, 28, 34 तो चलि आप बात कर लेते हैं इनकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में इन्होंने अपनी स्कूलिंग एस एन कंसागरा राजकोट गुजरात से कंप्लीट की है इन्होंने अपना ग्रेजुएशन सिंबायोसिस इंस्टिटूट ऑफ डिजाइन मुंबई महाराष्टा से क में जीद गई तो पिया मोरे में देविका के रूप में किया था उसके बाद इन्होंने 2018 में इस्टार भारत के पॉपलर सो मुस्कान में अपना रोल प्ले किया था उसके बाद ये सब टीवी के सीरियल हीरो गायब मोड आन में भी नजर आ चुकी है और अभी ये फिलाल इ ड्रामा एक कॉंपरिटिसन में पार्टिसिपेट करती थी लेकिन उन्होंने कभी भी अपने एक्टिंग को केरियर बनाने के बारे में सोचा नहीं था और वो ये भी कहती हैं कि वो कभी भी एक फिल्म लवर या फिटीवी शो लवर नहीं रही है एक्टिंग में अपना केरियर बनाने से पहले येशा रुगानी ने प्रियंका चोपड़ा, ईशा गुपता और मलाइका अरोड़ा जैसे सेलिब्रिटिस के लिए एक इस्टैलिस्ट के तोर पे काम किया है पोचलिया बात कर लेते हैं इनके फैमिली के बारे में मेरिटल शुटर्स की बात करें तो ये सिंगल है और अभी फिलाल किसी को डेट नहीं कर रही है तो चलिया बात कर लेते हैं हम इनके मन्यूफेक्टर के बारे मैं सेलिब्री की बात करें तो ये एक्रोग्स 42-50,000 पर एपिसोड चार्ज करती है इनका नेट वर्त है एप्रोक्स 123 मिलियन यूएस डॉलर्स तो दोस्तों आपको आज की वीडियो अगर पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक एंड सेर जरूर कर दीजे और ऐसी ही और वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे तो चलिए आप मिलें के हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में हैं